Welcome back to Neeraj Arora Reflections, your daily dose of inspiration and wisdom. आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट लेसन जो है सीखने जा रहे हैं लाइफ का, और मुझे इस लेसन ने बहुत हेल्प करी है। उम्मीद करता हूँ कि आपको भी हेल्प करेगा और कई लोगों के लिए ये लाइफ चेंजिंग थॉट हो सकता है। मेरे लिए खुद के लिए लाइफ चेंजिंग थॉट था और मुझे पता है कि आप, आप लोगों में से कईयों के लिए ये लाइफ चेंजिंग थॉट हो सकता है। राइट, इससे पहले आगे बढ़े हम लोग अपने टारगेट सेट कर लेते हैं। लाइक टारगेट 500 लाइक्स का रखते हैं और साथ में आप लोग कमेंट ज़रूर करके मुझे बताएंगे अपना एक्सपीरियंस, आपने क्या सीखा, आपने क्या देखा, राइट। तो लाइक टारगेट्स और कमेंट्स आपके हवाले। अब चलते हैं ज़रा आज के मुद्दे पे बात करने, और पूरी ऑडियो सुनिएगा एंड तक, बीच में छोड़ के जाना है तो आप अभी एग्जिट कर सकते हैं। There is no compulsion at all, please जाइए, राइट। पूरी ऑडियो सुनिएगा और मैं आपको बोल रहा हूँ this may be a life changing thought for you. इसे कई जगह पे, अ, serenity प्रेयर भी बोलते हैं, serenity प्रेयर। अभी क्या है सो सुनिएगा। God grant me the serenity to accept the things I can not change, courage to change the things I can, and wisdom to know the difference between two. Please try to understand ये क्या कमाल की लाइंस हैं। हम भगवान से क्या प्रार्थना कर रहे हैं? हम भगवान से ये प्रार्थना कर रहे हैं कि भगवान मुझे इतनी शक्ति दे कि मैं समझ पाऊँ, मुझे इतनी सद्बुद्धि दे, मुझे इतना काम बना, मुझे इतना कंपोज बना कि मैं समझ पाऊँ कि मैं कौन सी चीज़ों को बदल नहीं सकता और कौन सी चीज़ों को मैं बदल सकता हूँ। उन चीज़ों को बदलने का मुझे पावर दे, करेज दे। जिन चीज़ों को मैं बदल सकता हूँ उन चीज़ों को बदलने की मुझे पावर दे, जिन चीज़ों को मैं नहीं बदल सकता ये जानने की मुझे पावर दे, मुझे एक्सेप्ट करने की पावर दे, मुझे एक्सेप्ट करने के लिए तैयार करके जिन चीज़ों को मैं चेंज नहीं कर सकता मैं उन्हें एक्सेप्ट कर पाऊँ, जिन चीज़ों को मैं चेंज कर सकता हूँ उन चीज़ों को चेंज करने के लिए करेज दो और विजडम दो, समझदारी दो कि इन दोनों के बीच में डिफरेंस समझ पाऊँ। Now this becomes you know the base of your life. कैसे? पहली बात, आपको ये समझदारी कि भाई आप किन चीज़ों को बदल नहीं सकते। दुनिया में बहुत घटनाएं घट रही हैं जिनको आप बदल नहीं सकते, आप उनको छू भी नहीं सकते, आप उनको टच भी नहीं कर सकते, आपका उसमें कोई इम्पैक्ट ही नहीं है। अगर मैं बात करूं माइक्रो और मैक्रो, जिन चीज़ों को आप बदल नहीं सकते वो है मैक्रो, जो आपके कंट्रोल में है ही नहीं। तो हमें हमेशा ये चीज़ जो है समझनी चाहिए कि भाई किन चीज़ों को मैं चेंज नहीं कर सकता, उन चीज़ों को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मैं आपसे बोलूँ कि आज बारिश करवा दो, आप करवा सकते हो? नहीं, बारिश होगी तो एक्सेप्ट कर लो। फॉर एग्जाम्पल आप कहीं, आप किसी इंस्टीट्यूट से जुड़े हो, उसके एग्ज़ाम्स नहीं हो रहे हैं, क्या वो बदल सकते हो? नहीं बदल सकते हो, accept it, right. For example अभी देश में जो चल रहा है, जो हालात हैं हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के, आप उनको बदल सकते हो? नहीं बदल सकते हो, accept them and then see कौन सी चीज़ें जिन्हें आप बदल सकते हो।
और उसके लिए हम करेज मांग रहे हैं कि हमें करेज दो उन चीज़ों को बदलने के लिए जिनको हम बदल सकते हैं। आप अपने अंदर बहुत सारे चेंजेस ला सकते हो, आप किसी सिचुएशन को कैसे रिस्पॉन्ड करते हो आप उसको बदल सकते हो। Courage to change the things I can, we are asking for the courage, हिम्मत मांग रहे हैं उन चीज़ों को बदलने की जिनको हम कर सकते हैं। समझदारी मांग रहे हैं उन चीज़ों को एक्सेप्ट करने की जिन चीज़ों को हम बदल नहीं सकते हैं। And in the last we are asking for the wisdom to know the difference. यहाँ पे बहुत लोग जो है वो गलत कर जाते हैं, उन्हें पता ही नहीं होता कि वो क्या चीज़ बदल सकते हैं, क्या चीज़ बदल नहीं सकते हैं, और इसी चक्कर में सब सर्वनाश हो जाता है। सो कोशिश कीजिए, समझिए उन चीज़ों को जिन चीज़ों पे आपका कंट्रोल है, जी, और समझिए उन चीज़ों को, उन चीज़ों को एक्सेप्ट कीजिए जिन चीज़ों पे आपका कंट्रोल नहीं है, और इन दोनों के बीच में डिफरेंस को समझने की कोशिश कीजिए और हमेशा उस चीज़ पे फोकस कीजिए जिसे आप कंट्रोल कर सकते हैं। हमेशा उस चीज़ पे फोकस कीजिए जिस पे आप कंट्रोल कर सकते हैं, जिसको आप चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपके घर परिवार में भगवान ना करे ऐसा हो, लेकिन किसी रिलेटिव की डेथ हो जाती है। Now you can not control it, you can not change it, you have to accept it. What you can change in that situation कि बाकी जो लोग हैं आप उनको संभालें, अपने आप को संभालें, राइट। और यही तो विजडम है कि आपको दोनों के बीच में डिफरेंस पता है। ओके, सो मैं एक बार दोबारा आप लोगों के लिए रीड करता हूँ और मैं कोशिश करूँगा कि कमेंट बॉक्स में भी ये प्रेयर जो है लिख, लिख दूँ। इसको आप कहीं भी अपने रूम में चिपका लीजिए और रोज़ बोलिए इस बात को, God grant me the serenity to accept the things I can not change, courage to change the things I can, and wisdom to know the difference. याद रखेंगे इस बात को और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा क्या सीखा आज आपने, क्या आप इस चीज़ को अप्लाई करते हैं, क्या आप इस चीज़ को अप्लाई करेंगे। और अगर आप विदाउट एनी डिस्ट्रैक्शन ये सारी चीज़ें सुनना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, please visit neeraj arora dot com. There is no charge, completely free of cost. आप लोगों के लिए हमने रिफ्लेक्शंस का एक क्लब बना रखा है, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आप लोग कम्युनिटी में कमेंट भी कर सकते हैं, डिस्कशन फोरम में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं और अपनी इस सीखने की जर्नी को कंटिन्यू रख सकते हैं। एंड तक आ गए हैं तो ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक करिएगा और सबके साथ शेयर भी करिएगा, राइट। चलिए, thank you very much, all the best, stay connected, stay ahead, जय हिंद। और हाँ मित्रों, सीखते रहें क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद। All the best.